अभी पेपर में लास्ट के दो मंथ है cgl के लिए, तो क्या करना पड़ेगा? मैं जो एक जेन्युइन सजेशन आपको देना चाहता हूँ वो क्या देना चाहता हूँ इस बार के cgl के लिए, वो मेरी बात को समझिएगा बड़े ध्यान से। तो आप टारगेट बना रहे हो ना, तो इस cgl 2022 के लिए एक काम करना, सबसे पहले तो एक फोकस रखना यहाँ पर कि जितना ज़्यादा रिवाइज कर सकते हो उतना ज़्यादा रिवीजन पर ध्यान दो, क्योंकि अभी लास्ट के आपके दो मंथ है। लास्ट के दो मंथ में मेरे भाई यहाँ पर तो जो पहली बात जो आपका यहाँ सिलेबस में बाकी रह गया है उन सिलेबस के बाकी पोर्शंस को कंप्लीट करने की सोचना। जैसे मान लो किसी बच्चे का ऐसा रह गया कि Reasoning में आपका काउंटिंग फिगर रह गया हो या और भी दो चार टॉपिक रह गए हों, तो आप उनको करने की कोशिश करो कि जो रह गए एटलीस्ट उन्हें तो लपेट लें। दूसरी सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो पढ़ा है उसको मेरे भाई प्रॉपर तरीके से रिवाइज करो, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। और तीसरी सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात अगर हम आपको बताएं तो यहाँ पर आप मॉक टेस्ट दीजिए जनाब, आप मॉक टेस्ट दीजिए, यकीन मानिए मेरा, मॉक टेस्ट की बहुत आवश्यकता है आप लोगों को, आप मॉक टेस्ट दीजिए। और ज़रूरत पड़े तो मेरे भाई आप ऐसा कर सकते हैं कि अब प्री के मॉक की संख्या को लगभग ना के बराबर लाकर आप मेंस वाले नए वाले पैटर्न पर मॉक टेस्ट दीजिए। मैं मार्केट में नाम नहीं लेना चाहूँगा, बहुत सारे कंपनीज हैं अच्छा अच्छा मॉक बनाते हैं, आप उनका मॉक दे सकते हो, ठीक है। और चौथा जो सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको करना है ना, मेरे तरफ से एक एप्लीकेशन इंग्लिश के लिए ले लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको डाउनलोड करना और उससे बहुत प्रैक्टिस करना। लास्ट टाइम में उसने मेरी बहुत मदद की थी, चाहे वो वोकेबलरी हो गया, चाहे वो ग्रामर हो गया, सेंटेंस इंप्रूवमेंट हो गया, पी क्यू आर एस हो गया, रीअरेंजमेंट हो गया, ठीक है, साइनो एंटो वन वर्ड, बहुत फ्री में वो एप्लीकेशन अवेलेबल है प्ले स्टोर पे, एसएससी इंग्लिश क्विज करके। एसएससी इंग्लिश क्विज का जो ये एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड करना, और डाउनलोड करने के बाद मेरे भाई सभी चीज़ें आप फ्री में दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पर हर क्वेश्चन का क्विज फॉर्मेट है, उल्टा तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर भी आपका डला हुआ है, 2017, 18, 19, 20, 21, 5 सालों का प्री का पूरा का पूरा पेपर डला हुआ है, तो यहाँ से आपको बहुत फायदा हो जाएगा, ठीक है। तो ये डाउनलोड कर लेना फ़ोन में और यहाँ से इंग्लिश की लगना लगातार प्रैक्टिस शुरू कर देना आप यहाँ पे। उसी तरीके से एसएससी जीके क्विज भी करके है, बट वो मुझे उतना अप्रोप्रिएट नहीं लगा, मुझे ये लगा, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इस एप्लीकेशन का फ़ायदा उठाना। कैलकुलेशन के लिए उसी तरीके से एक एप्लीकेशन आता है करके maths ट्रिक करके, ये maths ट्रिक वाली एप्लीकेशन डाउनलोड करना और यहाँ पर जो है मेरे भाई पूरा का पूरा प्रॉपर तरीके से कैलकुलेशन में लग जाना। डेली 10 मिनट 15 मिनट जितना भी समय हो पाए दो और इससे कैलकुलेशन करना शुरू कर दो। तो ये अभी इतने पॉइंट्स पर काम करो, थोड़ा सा रूटीन भी बनाओ, तो ऐसा बनाओ कि सारे सब्जेक्ट को समय मिल रहा हो। बहुत बार ऐसा होता है maths से इतनी मोहब्बत हो गई कि बाकी सब्जेक्ट को टाइम ही नहीं दे रहे हैं। सबसे मूर्ख काम है मेरे भाई यहाँ पर।
ठीक है, तो सारे सब्जेक्ट के लिए प्रॉपर तरीके से टाइम होना ज़रूरी है। ठीक है, एक बच्चा कहता है सर थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन कराओ, मेरे भाई मेंस का बैच ले लेना स्पेशल तरीके से, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। गजब बात करते हो यार तुम। ठीक है, प्री का भी है, बच्चों का cpo का पेपर है, cgl का पेपर है, ऑलरेडी काफ़ी चीज़ें हैं, तो फालतू का अपना हीरोगिरी मैं क्यों दिखाऊं हाई लेवल करा के, ये बताओ ना। आप एक काम करो, आपको हाई लेवल का पढ़ना ही है तो maths का रिकॉर्डेड बैच ले लो, पूरा कंप्लीट करा रखा है, सारा देख लेना। उसमें पचास क्लासेस में ज्योमेट्री कराई है, आपको समझ में आ जाएगा कि पचास में कितना ज्योमेट्री पढ़ाया जाता है। ठीक है, इतना पढ़ा दिया कि टीचर तक बन जाओगे, बस इतना समझ लो। तो इसीलिए यही है आपका रिकॉर्डेड बैच। तो आप लोग इस पॉइंट्स पर काम करो थोड़ा सा बढ़िया तरीके से, ठीक है। और बाकी ऑल द बेस्ट है हमारी तरफ से, बढ़िया विशेष है आप लोगों के लिए। तैयारी चल ही रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं, कोई समस्या होगा तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता ही देना, ठीक है। चलो, खुश रहा करो, मस्त रहा करो, बढ़िया से पढ़ा करो।